आप सभी दर्शकों का स्वागत है इस नई वीडियो में। आज हम चर्चा करेंगे bharat Biotech के बारे में। जैसा आपको पता ही है, कोविड की वैक्सीन फेज थ्री में चल रही है ह्यूमन ट्रायल के लिए, जो कि एक अच्छी खबर है पूरी ह्यूमन रेस के लिए। ये जो वायरस है ये सब ह्यूमन के लिए भी प्रॉब्लमेटिक है और साथ में हमारी इकोनॉमी के लिए भी प्रॉब्लमेटिक है। तो जैसे ही इसका रिजल्ट अच्छा आता है तो ये सब चीज के लिए पॉजिटिव व्यू बन जाएगा आगे आने वाले समय के लिए। इससे हमने क्या फायदा उठाया ये भी हम बता सकते हैं। Bharat Biotech की न्यूज आने के बाद में हम लोगों ने BIBCL, जो कि इक्विवेलेंट bharat Biotech का क्लोजेस्ट व्यू है, एग्जैक्टली Bharat Biotech नहीं है पर एक बायोटेक फर्म है जो इंडिया की ड्रग पीएसयू कंपनी है, ड्रग मैन्युफैक्चर करती है पोलियो और अदर वैक्सीनेशंस के लिए इंडिया के लिए। तो हमने बहुत अच्छा फायदा उठाया इससे। हम बताएंगे क्या किया और कैसे अब ये कंटिन्यूअसली लोअर सर्किट में चल रहा है, जरा समझाते हैं। तो अगर सबसे पहले इसका चार्ट को देखें तो इसके चार्ट में क्लियर इंडिकेशन था कि ये एक अच्छा सर्किट बनाएगा। हम लोगों ने इसको यहां पर खरीदा, जब हमने अपने चैनल पर बनाया सबसे पहला वीडियो हमने यहां पर डालना शुरू किया था तो हमने यहां पर इसको खरीदा था करीब करीब आपके तेरह चौदह के रेंज में। और जो हमारा टारगेट था, हमारा टारगेट हमें क्लियर था, हमने यहां से इसको बेचना शुरू किया अट्ठाईस से और लास्ट जो हमने प्राइस बेचा था वो करीब करीब सैंतीस अड़तीस के आसपास बेचा था। तो यहां तक हमारा टारगेट था। फिफ्टी परसेंट क्वांटिटी हमने स्ट्रेट अवे यहाँ पे सेल कर दी थी और जब कंटिन्यूअसली अपर सर्किट चल रहा था तो हमें लग रहा था कि यहाँ पे कुछ ना कुछ गड़बड़ है, तो अड़तीस के लेवल पर हमने अपनी सारी क्वांटिटी खत्म कर दी थी ग्रेजुअल इंक्रीमेंटल ऑर्डर पे। हमारा प्लान वही था कि हम लेंगे, प्रॉफिट बुक करेंगे और निकल जाएंगे। आप हमारे पुराने वीडियो देख सकते हैं, सब हम लोगों ने गाइड किया था अकॉर्डिंगली टीम को। अब उसके बाद से कुछ लोग ग्रीडी हो गए, उन्होंने वहां पे नहीं बेचा और फिर देखिए अब यहां से ये अपर सर्किट लगना शुरू हुआ वॉल्यूम के साथ में। उसके बाद से लोगों को बेचने का मौका नहीं मिल रहा है। हमारे पास कई मैसेज आ रहे हैं, सर हम बेच नहीं पा रहे हैं। दोस्तों इसका बेचने का तरीका भी बताएंगे कैसे बेचना है। एक अपॉर्चुनिटी आपको यहाँ पर मिली थी जब ये इसने अपर सर्किट लगाया तो उसके बाद फिर से लोअर सर्किट कंटिन्यूअसली अभी नीचे चल रहा है और उनतीस के आसपास चल रहा है। जहां तक उम्मीद है ये इसको अब यहाँ पर नेक्स्ट लेवल जो इसका वॉच आउट रहेगा वो करीब करीब बीस रुपए के आसपास रहेगा, बीस रुपए पचास पैसे के आसपास, जहां पर हो सकता है इसको थोड़ी रेस्पाइट मिले। तो देखते हैं आगे क्या होगा। पर अगर आप टेक्निकल पैरामीटर पर देखें, सुपर ट्रेंड के बेसिस पर क्लियर कट सेल सिग्नल मिल रहा है कंटिन्यूअसली। जब एक बाई डायरेक्शनल चलता है तो वो ऐसे ही स्टॉक में काम होता है, या तो ऊपर चलेगा कंटिन्यूअसली ऊपर ही चलता जाएगा, और अगर नीचे जाएगा तो कंटिन्यूअसली नीचे ही चलता चला जाएगा। तो ये एक, एक प्रॉब्लम होती है स्मॉल कैप कंपनी में, और ये तो एक्सट्रीमली स्मॉल कैप कंपनी है। कैसे करें ये बताते हैं, चलिए। तो अगर हम देखें इसका जो डिटेल्स है इसके हमारे पास में, आपको बता दें पहले Bharat Biotech national stock exchange या फिर बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज में लिस्टेड नहीं है। तो हम लोग टेलीग्राम चैनल पर भी आ गए, चाहे तो आप ज्वाइन कर सकते हैं। और BIBCL जो है वो बीएसई पर लिस्टेड है, ये एनएसई पर लिस्टेड भी नहीं है। अगर आपको इस पर शेयर का काम करना है तो सिर्फ आप बीएसई पे ही इसको सेल कर सकते हैं। हम लोग निफ्टी और बैंक निफ्टी की एक्टिविटी ट्रेड करते हैं। अगर आपको ये सर्विस चाहिए तो आप हमें मेल ड्रॉप कर सकते हैं। Charges are eight thousand rupees per month for month of September. आज निफ्टी का कारोबार काफी शॉकिंग था, पहले ऊपर खुला, फिर नीचे गया, फिर ऊपर गया। तो ऐसे में थोड़ा सा पैसा कमाना दिक्कत होता है इंट्राडे ट्रेड में, पर हम लोगों को आज भी प्रॉफिट हुआ है।
और इसके साथ में अगर आपको ये सर्विस चाहिए तो आप हमें मेल ड्रॉप कर सकते हैं। अब अगर कुछ और पैरामीटर्स के देखें तो मैकडी ने क्लियर कट इंडिकेशन कर दिया था यहाँ से ही कि अब ये सेल सिग्नल का बना रहा है, तो यहाँ से सेल सिग्नल कंटिन्यूअसली चल रहा है, अभी भी कंटिन्यूअस सेल सिग्नल चल रहा है मैकडी के बेसिस पर भी। और अगर इंटरडे चार्ट भी देखें तो कोई रिस्पाइट नहीं है, कुछ लोग सेल कर पा रहे हैं। अब आपको सेल करने का तरीका बताते हैं दोस्तों। आपको मॉर्निंग में नाइन ओ क्लॉक पे अपना ऑर्डर डालना है, लोअर लिमिट के जो उस दिन के लोअर सर्किट होती है उस पर। अगर आप लकी हैं तो आपका सबसे पहले नाइन ओ क्लॉक पे आपका ऑर्डर निकल जाएगा, तो वो अच्छी बात है, उसके हिसाब से आप चल पाएंगे। नहीं तो अगर आप देर करते हैं तो फिर आपका ऑर्डर लास्ट क्यू में हो जाएगा और फिर आपका ऑर्डर एग्जीक्यूट नहीं हो पाएगा। तो यही एक तरीका है, अगर आपको एग्जिट करना है तो इस लेवल पर आप एग्जिट कर सकते हैं। हम लोगों ने का ऑब्जेक्टिव है अपने चैनल पर एजुकेशन वीडियो बनाना, जिसके लिए हम लोगों ने काफी एफर्ट किया है और अभी 45 वीडियोस के आसपास हमारे एजुकेशन प्लेलिस्ट में है। तो एजुकेशन वीडियो की प्लेलिस्ट बनाई हुई है जिसमें आप अपने आप देख सकते हैं। कुछ वीडियो हम जरूर रिकमेंड करेंगे। एक वीडियो जो है वो ये है seven mistakes to avoid in market. तो अगर आपने ये वीडियो अभी तक नहीं देखा है दोस्तों, प्लीज इसको देखिएगा। इससे आपको एटलीस्ट हमारे एक्सपीरियंस से जो हमने अपने कैरियर में और हमारे फादर ने जो कैरियर में स्टॉक मार्केट से सीखा है, उसमें जो कैसे अवॉइड करनी है न्यू बिगनर्स के लिए, ये इसका एक वीडियो बनाया हुआ है। ये आपको थोड़ी हेल्प करेगा। कुछ मिस्टेक्स अगर आप अवॉइड कर पाएंगे तो आपकी एफिशिएंसी इंप्रूव हो जाएगी ट्रेडिंग प्रॉफिट में। तो ये एक अच्छा व्यू रहेगा अगर आप देख पाएंगे तो। अब अगर यहाँ पर हम देखें, एलिगेटर इंडिकेटर ने भी क्लियर कट सिग्नल सेल दिया हुआ है, ब्लू सबसे ऊपर, रेड उसके नीचे, ग्रीन सबसे नीचे। तो ये एक अच्छा साइन नहीं है यहाँ पर टेक्निकली अगर देखा जाए तो। बुलिंजर बैंड वो भी क्लियर कट नीचे के पोर्शन में जब उसने नीचे क्रॉस किया यहाँ से मीन को, उसके बाद इवन कभी भी उसने मीन के पास भी नहीं गया, कंटिन्यूअसली नीचे जाता रहा है, जाता रह रहा है। आपको एक चीज ध्यान होनी चाहिए, पहले पांच परसेंट का सर्किट था, जब कंटिन्यूअसली इसमें पांच परसेंट सर्किट चला तो उसके बाद इसको टू परसेंट का सर्किट में चेंज कर दिया है और अब वो टू परसेंट के सर्किट में ही फॉल डाउन हो रहा है। तो ये थोड़ा ध्यान रखने वाली बात है। ऐसे स्मॉल कैप कंपनी में आपको थोड़ा सा संभल के पैसा लगाना चाहिए और अपने प्लान पे रहना चाहिए। अगर आपको प्लान किया है कि आपको कहाँ पे एग्जिट करना है तो वो वहां पे रहना है, आपको प्रॉफिट अपना डेफिनेटली बुक करना चाहिए इन टाइम पे। हमने, हमें क्लियर था कि ये न्यूज बेस्ड इंफॉर्मेशन है, स्टॉक इतना वैल्यू नहीं है, इसलिए 38 पे हमने फाइनल डिसीजन लिया। अपने आप भी और अपने क्लाइंट्स को भी हमने 38 पे यहाँ से एग्जिट करा दिया था अपने प्लान के अकॉर्डिंगली। दोस्तों वीडियो अच्छा लगा तो एक बार लाइक बटन प्लीज दबाना। और अब देखिए हम क्यों कह रहे हैं। सबसे पहले तो बात आप समझिए दोस्तों, अगर ये स्मॉल कैप कंपनी होती है, एक्सट्रीमली स्मॉल कैप कंपनी है, 160 करोड़ की कंपनी है कुल मार्केट कैपिटलाइजेशन देखी जाए तो, तो एक स्मॉल कैप कंपनी में आपको अपने पोर्टफोलियो का पांच परसेंट से कम ही अप्लाई करना चाहिए। मतलब क्या होगा, अगर आपके पास एक लाख का इन्वेस्टमेंट प्लान है तो उसमें से मैक्सिमम पांच हजार आपको एक स्मॉल कैप कंपनी में इन्वेस्ट करना है। स्मॉल कैप में चाहे और भी कम कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, आपके पास मल्टीपल अपॉर्चुनिटी रहती है। दोस्तों हमने तीन महीने में एक हजार से ज्यादा वीडियो अपलोड किए अपने चैनल पर, डिफरेंट डिफरेंट टाइप के स्टॉक्स एनालिसिस किए हैं, डिफरेंट डिफरेंट टाइप के रिकमेंडेशन दी है, इंक्लूडिंग निफ्टी, बैंक निफ्टी। तो आप चाहें तो इसको अपने चैनल पर अपने अपने व्यू के हिसाब से देख सकते हैं।
तो अब अगर इसकी सेल्स की बात की जाए तो सेल्स भी नेगेटिव है, कोई ज्यादा प्रॉफिटेबिलिटी नहीं है। जैसा हमने बताया एक रीजनेबल टारगेट होना चाहिए आपका और उस टारगेट पर आपको प्रॉफिट बुक कर लेना चाहिए। जब हमने बताया था हमने 28 पे बुक करना है तो हमने 28 पे बुक करना शुरू कर दिया था और 38 पे हमने सारा अपना प्रॉफिट बुक खत्म कर दिया था। उसके बाद में धीरे धीरे ग्रेजुअल करके। और प्रमोटर होल्डिंग देखें तो 59% प्रमोटर की होल्डिंग है, ज्यादातर अदर्स के पास में होल्डिंग है यहाँ पर, जिसकी वजह से ये ऑपरेटर गेम काफी ज्यादा होता है। एफआईआई की होल्डिंग कम है, जीरो है बिल्कुल, और म्यूचुअल फंड ने भी कोई होल्डिंग नहीं की हुई है। तो ये इस वजह से आपको थोड़ा सा ध्यान रखना होता है। Please consult your financial adviser. और अगर बात करें आगे इसके टारगेट की, तो दोस्तों देखिए अब आपको एक चीज समझाते हैं जिससे आपको इसका टारगेट का समझ में आएगा कि कैसे इसके आप टारगेट फाइंड आउट कर सकते हैं। इस केस में ये बहुत डिफिकल्ट होता है क्योंकि ये एक टेक्निकल नहीं बल्कि एक न्यूज बेस्ड इंफॉर्मेशन है। जब ऊपर चलेगा तो कंटिन्यूअसली अपर सर्किट चलेगा, जब नीचे जाएगा तो कंटिन्यूअसली नीचे जाएगा। तो अगर हम सिंपल कैलकुलेशन करें, देखिए हम पूरे साल की कैलकुलेशन करते हैं आपको यहां से, जो कि इसका अगर आप सिंपल मैथ्स करते हैं कि 2020 से डेट वन से लेकर फर्स्ट जनवरी से लेकर आज तक अगर आपने हर एक दिन एक शेयर खरीदा है अपने प्राइस पर जो क्लोजिंग प्राइस है, तो उसका एवरेज जो अब बन के आ रहा है वो करीब करीब अट्ठारह रुपए का आ रहा है। तो इसका रीजनेबल फेयर प्राइस जो होगा वो अट्ठारह रुपए उन्नीस रुपए के आसपास रहेगा। तो जहां तक उम्मीद है ये नीचे चलेगा, हो सकता है कंटिन्यूअसली नीचे रहे, हो सकता है बीच में थोड़ा अपॉर्चुनिटी दे फिर से एग्जिट करने के लिए, या हो सकता है थोड़ा ऊपर जाए और फिर नीचे जाकर स्टेबल ग्राउंड जो है उसकी अट्ठारह रुपए के आसपास आनी चाहिए। तो ये आप समझिए, ये कोई मैथ्स नहीं है, कोई लॉजिक नहीं है, सिंपल है, इसका लेवल वहां पर है तो वहां पे आना चाहिए। दोस्तों अपना कोई क्वेश्चन है, कमेंट है तो कमेंट बॉक्स में डालिए, और अगर कोई आपका फीडबैक है तो वो भी डालिए। हम आशा करते हैं आप यहाँ पर सीख रहे हैं। जय हिंद, जय भारत।